सल्मान खान के शो बिग बॉस 15 का आज ग्रैंड प्रीमियर है शो के कई प्रोमोज अल्रेडी आउट हो चुके हैं और कई कंटेस्टेंट्स को अल्रेडी रिवील कर दिया गया है प्रोमोज को देखकर फैन्स बहुत एक्साइटेड है वहीं हम आज इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि ऐसी कौन सी अक्ट्रिस रही है टेलिविजन की जिनोंने बिग बॉस को मना कर दिया है जी हां सल्मान खान के शो को कई अक्ट्रिस ने रिजेक्ट किया है लेकिन अक्ट्रिस ने इस शो को साफ साफ मना कर दिया फैन्स सुर्भी चांदना की रियल लाइफ और उनकी रियल साइट देखना चाहते थे लेकिन सुर्भी चांदना ने इस शो को करने से इंकार कर दिया इस लिस्ट में दूसरा नाम आता है धाकड गर्ल के नाम से पॉपुलर हो रही अक्ट्रिस दिव्यांका तृपाथी का दिव्यांका तृपाथी ने हाली में दिये एक इंटेव्यू में इस बात को कुबूला है कि उन्हें बिग बॉस 15 ओफर किया गया था लेकिन उन्होंने इस शो को मना कर दिया क्योंकि उनको लगता है कि वो इस शो के लिए नहीं बनी है और शायद उनके फैंस को भी यही लगता है क्योंकि दिव्यांका का स्वीट नेचर उन्होंने खत्रों के खिलाडी में देख लिया है नेक्स इस लिस्ट में नाम आता है पवित रिष्टा फेम अक्ट्रेस अंकिता लोखंडे का जिनको ये शो सिर्फ एक बार नहीं बलकि कई बार ओफर किया गया है लेकिन हर सीजन अक्ट्रेस इस शो को रिजेक्ट करती आई है और हर बार की तरह Big Boss 15 को भी अंकिता लोखंडे ने रिजेक्ट कर दिया है अंकिता लोखंडे के ही साथ बॉलिवूड की वन आफ दे मोस्ट कॉंट्रोवर्शियल अक्ट्रेस रही 2021 में रिया चक्रबर्ती उनको भी ये शो ओफर किया गया था Big Boss का शो जो है वो हमेशा यही कोशिश करता है कि किसी तरह इसमें मसाला अड किया जाए और 2020 में रिया चक्रबर्ती का नाम जिस तरह से मीडिया में उच्छाला गया था वो Big Boss के लिए एक perfect contestant रही थी लेकिन रिया चक्रबर्ती ने इस शो को करने से मना कर दिया है उन्होंने Big Boss 15 का offer reject कर दिया नेक्स्ट इस लिस में नाम आता है अक्ट्रेस सनाया इरानी का जो की टेलेविशन से पिछले कई सालों से गायब है लेकिन सोशल मीडिया पर उनकी फैन फॉलोईंग अभी भी बहुत जादा है फैन्स उनको एक पर फिर से किसी टीवी शो में देखना चाहते हैं और इसी पीच में सनाया इरानी को भी हर साल बिग बॉस ओफर किया जाता है लेकिन वो हर साल इस शो को करने से मना कर देती है